दिवाली का टाइम हो और मिठाइयाँ ना बने, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ दिवाली की बहुत बहुत ख़ास, आसान और ऐसी मिठाइयाँ जिनको कि देखकर ही आपके मुंह में पानी आ जाए। और मैं गारंटी लेती हूँ कि अगर आपने मुझे फॉलो करते हुए इन मिठाइयों को बनाया तो 101% आपकी मिठाइयाँ बनेंगी बिल्कुल मार्केट स्टाइल, ऐसी जैसी हलवाई से हम ख़रीद कर लाते हैं। और यकीन मानिए जब आप इनको मेहमानों को खिलाएंगे तो वो आपकी तारीफ़ किए बिना रह ही नहीं पाएंगे, क्योंकि इतनी टेस्टी, इतनी अच्छी आपकी ये मिठाइयाँ बनकर तैयार होंगी। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सीमा, Best Zayka With Simmy में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है।
तो सबसे पहले हम बनाएंगे दिवाली स्पेशल एकदम रसीली और रस से भरी टेस्टी बालूशाही की रेसिपी, जिसको बनाने के लिए हमने ले लिया है एक बाउल के अंदर 2 कप भरकर मैदा और आधा कप हमने ले लिया है देसी घी। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए ना आप कोई कप या कटोरी सेट कर लें, उसी से सारी मेजरिंग करें तो आपकी जो बालूशाही है एकदम परफेक्ट बनकर तैयार होगी। अब हम लेंगे एक बाउल और ये मैदा है ना जितना भी सारा हम इस बाउल के अंदर डाल देंगे। इसी के साथ में डालेंगे हम 2 पिंच के करीब नमक। नमक इसलिए डालना ज़रूरी होता है क्योंकि मीठा खाते खाते हम ऊब जाते हैं ना, तो नमक डालने से वो प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं आती। तो अब से जब भी आप मीठा बनाएँ तो उसमें थोड़ा सा नमक ज़रूर डालें। इसी के साथ में हमने लिया है ये 1 चम्मच भरकर बेकिंग पाउडर। बेकिंग सोडा नहीं डालना है, बेकिंग पाउडर डालना है। अब ये जो हमने घी लिया था ना, घी को भी हम इसी में डाल देंगे और हाथों से ना इन सबको अच्छे से मिला लेंगे ताकि जो घी है वो अच्छे से मैदे के कोने-कोने तक मिल जाए। अब हम लेंगे आधा कप पानी। तो उसी कप से हमने पानी लिया है, ना तो फ्रिज का पानी है और ना ही गर्म पानी है, नॉर्मल हमें रूम टेम्परेचर वाला पानी लेना है और उसी से हमें इस डो को लगाना है। अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी कर कर इसमें डालेंगे और हमें क्या करना है, आटे को हमें लगाना नहीं है, मतलब इसको ज़्यादा मसलना नहीं है, इसको बस हमें जोड़ना है। जैसे हम पानी डालकर जोड़ते हैं ना किसी चीज़ को, बस उसी तरीके से हल्के हाथों से हमें इस आटे को भी जोड़कर तैयार करना है। और ये देखिए धीरे धीरे हमने थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डाला है और आटे को हमने जोड़ लिया है, गूंदा नहीं है, जोड़ा है। और हमने लिया था आधा कप पानी इस आटे को लगाने के लिए, जिसमें से कि ये 2 चम्मच पानी हमारा बच गया। आटे को ना हमने 10 मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ दिया था। अब हम देख लेते हैं, तो आटे को देख लेंगे, इसको हाथों से थोड़ा सा मसल लेंगे। इसको रखेंगे हम काउंटर टॉप पर और इस तरीके से जैसे मैं कर रही हूँ ना, हाथों से इसको फैला देंगे। हमें किसी बेलन वगैरह की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि आटा हमारा बहुत अच्छा लगा है। इसको फैला देंगे और फैलाने के बाद ना अब हम कोई चाकू ले लेंगे या फिर मैं ले रही हूँ स्पैचुला और इससे बीच में से इसको ऐसे कट कर दूँगी इस तरीके से। अब हमें क्या करना है, ये जो हमने कट किया है ना, तो एक आटे को उठाएंगे और दूसरे के ऊपर ऐसे रख देंगे और वापस से इसको हाथों से हम ऐसे ही फैला लेंगे। हमें स्पैचुला की या किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। अब वापस से हम इसको एक बार और कट, कट करेंगे और कट करने के बाद इसको वापस से दूसरे आटे के ऊपर रख देंगे। और इसी तरीके से ना ये प्रोसेस हमें करना है 7 से 8 बार। ये इसलिए करना है क्योंकि जो हमारी बालूशाही है वो एकदम लेयर वाली बनकर तैयार होंगी, बिल्कुल मार्केट की तरह। तो इसी तरीके से हम इस आटे को कर कर सेट कर लेते हैं। तो अब हम वापस से इस आटे को रख देंगे उसी बाउल के अंदर और इसको ढक देंगे और वापस से पंद्रह मिनट का रेस्ट देंगे। जब तक हमारा आटा रेस्ट पर है तब तक हम इसके लिए चाशनी बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो चाशनी बनाने के लिए ना हमने पैन चढ़ा लिया है, इसमें दो कप भरकर हमने चीनी ले ली है, उसी कप से जिससे हमने मैदा लिया था, और एक कप डाल देंगे इसमें पानी और इसको ना चीनी घुलने तक थोड़ा सा पका लेंगे। गैस की फ्लेम को लो रखेंगे। अब हमने लिया है ये थोड़ा सा रेड Food कलर, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा, बिल्कुल मार्केट की तरह। ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा इलायची का पाउडर अच्छा टेस्ट आने के लिए, और इसको धीरे धीरे पकने देंगे। हमें इसकी कोई एक तार या दो तार वाली चाशनी नहीं चाहिए, बस हल्की चिपचिपी हो जाएगी तब तक हम इसको पकाएंगे। तो कलर डालना ऑप्शनल है, आपको अच्छा लगे तो आप डाल दें, नहीं तो इसको स्किप कर दें। अब हमने लिया है थोड़ा सा नींबू का रस, इसमें से दो ड्रॉप इसमें डाल देंगे। नींबू का रस डालने से ना हमारी चाशनी खट्टी नहीं होगी, बल्कि जो चाशनी में क्रिस्टलाइजेशन होता है ना, आपने देखा होगा चाशनी जम जाती है, वो प्रोसेस नहीं होगा और हमारी बालूशाही बहुत ही अच्छी बनी रहेगी। तो चार से पाँच मिनट हमने चाशनी को पका लिया है और हमारी चाशनी एकदम परफेक्ट बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और अपना आगे का प्रोसेस कर लेंगे। तो अब हम आटे को चेक कर लेते हैं। पंद्रह मिनट हो चुकी है रखे हुए, आटे को हमने निकाल लिया है। अब इसको ना हम चाकू से तीन पार्ट में बराबर बराबर डिवाइड कर लेंगे। तो चाकू ले लें या स्पैचुला से ही आप इसको कट कर लें। अब एक पार्ट को उठाएंगे और इस तरीके से जैसे मैंने काउंटर टॉप पर रखा है ना, हाथों से इसको रोल कर लेंगे। इस तरीके से एक सार करते हुए इसको हम रोल करेंगे और इसको हम क्या करना है, चाकू लेना है और चाकू से इसको हमें बराबर बराबर पीसेस में कट कर लेना है इस तरीके से। अब हमें एक पीस को उठाना है इस तरीके से, हाथों के बीच में थोड़ा सा इसको गोल गोल करते हुए घुमाएंगे और एक उंगली से इसमें होल कर देंगे। होल करने से ना जो हमारी बालूशाही है वो बिल्कुल मार्केट की तरह लगेगी और ऐसा करने से हमारी जो बालूशाही है वो इवनली सिक कर तैयार होगी। तो इसी तरीके से हम सारी बालूशाही बनाकर प्लेट में रख लेते हैं। तो ये देखिए, इसी तरीके से हमने सारी बालूशाही को बनाकर प्लेट में रख लिया है। अब हम इसको फ्राई करेंगे, जिसके लिए हमने एक कढ़ाई के अंदर घी चढ़ा दिया है। अब मैं इसको देसी घी में बना रही हूँ, आप चाहे तो इसको तेल में भी फ्राई कर सकती हैं, लेकिन सरसों के तेल में फ्राई ना करें। तो घी को हमने मीडियम गर्म कर लिया है। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और लो फ्लेम पर ही आज हमें इनको फ्राई करना है ताकि जो हमारी बालूशाही है वो इवनली सिक कर तैयार हो। अब एक एक करके इसमें सारी बालूशाही को हमें डाल देना है। हमें एक एक बालूशाही को फ्राई नहीं करना है, सारी बालूशाही को हम एक साथ फ्राई करेंगे, क्योंकि एक साथ फ्राई करने से ना इनको इवनली टेम्परेचर मिलेगा और इवनली ये अच्छे से सिक कर तैयार होंगे। तो अभी हम इनको छेड़ेंगे नहीं, तीन चार मिनट तक ऐसे ही सिकने देंगे। जैसे जैसे ये नीचे से सिक जाएंगी ना, ये फूल कर ऊपर आ जाएंगी। उसके बाद हम इनको धीरे धीरे पलट कर सेक लेंगे। और ये देखिए, आप देख पा रहे होंगे जो हमारी बालूशाही है वो धीरे धीरे फूल कर ऊपर आती जा रही है। अभी हम इनको टच नहीं करेंगे, एक मिनट के लिए और फ्राई करेंगे, उसके बाद हम इसको पलट देंगे।
तो अब हम इनको स्पून से धीरे धीरे पलट देंगे और हल्का सा कलर आने तक इनको फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए इन पर हल्का सा कलर आ गया है, बस इससे ज़्यादा हम इनको फ्राई नहीं करेंगे, ज़्यादा डार्क नहीं करेंगे। अब हम इनको निकाल लेंगे और सीधा ही चाशनी के अंदर इनको डाल लेंगे। आपको ध्यान ये रखना है जब आप बालूशाही को चाशनी में डालें तो ये हल्की गर्म होनी चाहिए। अब हम इनको ऐसे ही छोड़ देंगे लगभग 15 से 20 मिनट के लिए, ताकि जो बालूशाही है वो चाशनी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले। उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि हमारी बालूशाही कैसी बनकर तैयार हुई है। तो ये लीजिए 15 से 20 मिनट बाद मैंने बालूशाही को प्लेट में निकाल लिया है और देखिए कितनी अच्छी हमारी बालूशाही बनकर तैयार हुई है। बिल्कुल एकदम हलवाई स्टाईल आ रहा है ना मुंह में पानी। यकीन मानिए मुझे फॉलो करते हुए अगर आप इन बालूशाही को बनाकर तैयार करेंगे ना तो 101% मैं गारंटी लेती हूँ कि आपकी बालूशाही बिल्कुल मार्केट की तरह बनकर तैयार होगी। इतनी टेस्टी बनेगी कि जिसको भी आप खिलाएंगे वो इसको खाता ही रह जाएगा। तो आप इसको मेरे तरीके से एक बार बनाकर ज़रूर देखना इस दिवाली पर आपको बहुत पसंद आएगी। अगर Recipe पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, एक प्यारा सा कमेंट कीजिए। मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए। तो चलिए फिर अब बनाते हैं दिवाली की एकदम स्पेशल दमदार मिठाई, जो है ये सूजी रवा रसगुल्ले। देखने से लग रहे हैं ना बिल्कुल मार्केट की तरह छेना वाले टेस्टी रसगुल्ले। इन रसगुल्लों को बनाने के लिए हमने आधा कप ले ली है सूजी। यहाँ पर बारीक वाली सूजी ली है, बारीक ना हो तो उसको ग्राइंडिंग जार में डालकर थोड़ा सा चला लें। और ये लिए हमने थोड़ी सी इलायची का पाउडर टेस्ट के लिए, साथ ही में हमने लिया है डेढ़ कप चीनी चाशनी के लिए। अब हमें एक कढ़ाई लेनी है, गैस पर उसको रख लेंगे और ये सूजी जो हमने लिया है ना इसको डाल देंगे कढ़ाई के अंदर और लो फ्लेम पर हमें इसको लगातार चलाते हुए भून लेना है लगभग दो से तीन मिनट के लिए। ध्यान रहे कलर इसका हमें चेंज नहीं करना है, बस इसका कच्चापन ही निकालना है। सूजी का कच्चापन निकल जाता है तो फिर जो रसगुल्ले हैं हमारे खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो दो मिनट के लिए इसको लगातार चलाते रहें और इसको थोड़ा सा भून लें। तो तीन चार मिनट हमने सूजी को भून लिया है। अब हमने लिया है ये एक कप दूध। तो आधा कप सूजी के लिए हम एक कप दूध ले रहे हैं। दूध आप कोई सा भी ले सकती हैं। अब दूध को धीरे धीरे डालेंगे और इसको लगातार चलाते रहेंगे। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर दें, हाई फ्लेम पर इसको बिल्कुल भी ना करें, नहीं तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे। लो फ्लेम पर इसको धीरे धीरे डालते रहें और अच्छे से इसको मिलाते रहें बिल्कुल लम्स ख़त्म होने तक। दूध डालने के बाद ना इसको हमें दो तीन मिनट अच्छे से पकाना है जब तक कि ये डोसा ना बन जाए, सारा दूध जो सूजी है वो एब्जॉर्ब ना कर ले। इस टाइम पर हम इसमें डाल देंगे लगभग दो चम्मच भरकर घी। यहाँ पर मैं देसी घी का यूज कर रही हूँ तो दो चम्मच ही हम डालेंगे। इसको अच्छे से मिलाते रहेंगे। इसी के साथ में हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच भरकर हमने लिया है चीनी का पाउडर, ताकि जो सूजी है वो थोड़ी सी मीठी हो जाए। तो इसको अच्छे से मिलाएंगे और डो बनने तक इसको पका लेंगे। तो देखिए डोसा बन गया है। अब हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट के अंदर और इसको थोड़ा सा हम ठंडा कर लेंगे। तब तक हम अपना आगे का काम कर लेते हैं।
अब हम चाशनी बना लेंगे। चाशनी बनाने के लिए एक कढ़ाई को गैस पर रख लेंगे और जो चीनी ली थी ना हमने डेढ़ कप, उसको इस कढ़ाई के अंदर डाल देंगे और उसी कप से नाप कर हम इसमें डालेंगे दुगना पानी। मतलब डेढ़ कप हमने चीनी ली है तो तीन कप हम इसमें पानी डालेंगे, क्योंकि जो रसगुल्लों की चाशनी होती है ना थोड़ी पतली होती है। अब इसमें डाल देंगे इलायची का पाउडर और चीनी घुलने तक इसको पका लेंगे। तो जो हमारा डो है वो थोड़ा ठंडा हो चुका है। अब हम हाथों पर थोड़ा सा घी लगाएंगे और इसको हथेली से थोड़ा सा मसल लेंगे। मसल मसल करना इसको हमें बहुत अच्छे तरीके से चिकना कर लेना है। यही वो प्रोसेस है, यहाँ पर जितनी आप मेहनत कर लेंगे ना उतने ही बढ़िया आपके रसगुल्ले बनकर तैयार होंगे। तो इसको हथेली की सहायता से आप देखिए मैं कैसे इसको मसल रही हूँ। बस इसी तरीके से मसल मसल कर इसको बिल्कुल हमें बारीक कर लेना है। इसको हमें डो बनाकर तैयार कर लेना है। और ये देखिए हमारा जो डो है वो रेडी है रसगुल्ले बनाने के लिए। अब हम इसमें से थोड़ा-थोड़ा डो लेंगे इस तरीके से, बिल्कुल नींबू से भी छोटा-छोटा, छोटे-छोटे ही हम रसगुल्ले बनाकर तैयार करेंगे। हाथों के बीच में इस तरीके से चिकना कर कर इसकी छोटी-छोटी हम बॉल्स बनाकर तैयार करेंगे। ये देखिए कितनी अच्छी हमारी बॉल बनकर तैयार हुई है, एकदम चिकनी, क्योंकि जो हमारा डो है वो बिल्कुल परफेक्ट बना है। तो इसी तरीके से हम सारी जो गोलियां हैं, जो रसगुल्ले हैं, उनको बनाकर प्लेट में रख लेते हैं। तो ये देखिए सारे रसगुल्ले हमने बनाकर रख लिए हैं प्लेट के अंदर और हमारी चाशनी भी तैयार हो चुकी है। ये देखिए सारी जो चीनी है वो अच्छे से घुल चुकी है। अब हमें गैस की फ्लेम को हाई रखना है और एक एक करके सारे रसगुल्ले इसमें डाल देने हैं। हाई इसलिए रखना है फ्लेम को क्योंकि जब हम रसगुल्ले डालते हैं ना चाशनी के अंदर तो टेम्परेचर डाउन हो जाता है। तो एक एक करके सारे रसगुल्ले डालेंगे, गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे। अब हम इनको ढक देंगे और ढककर इसको पाँच मिनट के लिए पकने देंगे हाई फ्लेम पर। उसके बाद हम इसको खोलकर चेक करेंगे। तो देखिए रसगुल्ले अपने साइज़ से डबल हो चुके हैं। अभी हम इनको ढककर दस मिनट के लिए और पकाएंगे। उसके बाद हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इनको ठंडा होने के बाद निकाल लेंगे। तो ये लीजिए बिल्कुल तैयार है हमारे एकदम मार्केट स्टाइल सूजी के रसगुल्ले। देखने से लग भी नहीं रहा कि हमने इनको सूजी से बनाया है, बिल्कुल ऐसे लग रहे हैं जैसे कि छेना के रसगुल्ले हों मार्केट वाले। तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी ये दोनों रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कर दें। तो मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ, नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।